नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूँ प्रवीण बंसल और हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं लेखाशास्त्र अध्याय तेरह, कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली। मतलब अकाउंटिंग को आप अब कंप्यूटर के द्वारा करेंगे, जैसे आप अभी तक मानवीय रूप में अकाउंटिंग कर रहे थे, लेकिन अब आप देखेंगे कि यह लेखांकन, ये सारी एंट्री कंप्यूटर में किस तरीके से जाती है। और हम यह भी देखेंगे कि कंप्यूटर में लेखांकन करना और मानवीय रूप में लेखांकन का होना, इनमें क्या फर्क है, कौन सा विकल्प बेहतर है। तो चलिए शुरू करते हैं। अध्याय 12 में लेखांकन की प्रकृति और लेखांकन सूचना प्रणाली में कंप्यूटर के प्रयोग की उपयोगिता का अध्ययन आप कर चुके हैं। और अब हम देखेंगे कि कंप्यूटरीकृत लेखांकन मतलब कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग की परिकल्पना। कंप्यूटरीकृत लेखांकन एक लेखांकन सूचना प्रणाली के समान है। मतलब जैसे आप मानवीय मतलब इन पर्सन अकाउंटिंग जब करते हैं, तब हम यह देखते हैं कि जो भी profit and loss account, balance sheet इत्यादि हमने बनाई, उससे एक सूचना तैयार की जाती है और उस सूचना को अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स मतलब सिद्धांतों के हिसाब से बनाया जाता है और उन सभी खातों या बैलेंस शीट को उनके उपयोगकर्ताओं के हिसाब से बनाया जाता है ताकि वो अपने डिसीजन ले सकें। तो कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग भी ठीक उसी तरह सभी सिद्धांतों को मानते हुए की जाती है और इस बात का खासा ध्यान रखा जाता है कि जो सूचना उससे बने, रिपोर्ट उससे बने, वो उसके उपयोगकर्ताओं के लिए पूर्णतः उपयोगी हो। जो भी फैसला वो लेना चाहते हैं कंपनी के खातों को देखने के बाद, उसमें उन्हें निवेश करना है या नहीं करना है, वह सामान बेचना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं या नहीं खरीदना चाहते हैं, तो यह सभी यह सभी चीजें उनको संतुष्ट करने वाली होनी चाहिए। भले ही लेखांकन कंप्यूटरीकृत मतलब कंप्यूटराइज्ड हो या मानवीय हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वित्तीय क्रियाकलापों मतलब फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, जैसा कि हम जानते हैं अकाउंटिंग में वही एंट्रीज लिखी जाती हैं जो फाइनेंशियल हो, वित्तीय घटनाओं के ऊपर निर्धारित।
ये वित्तीय क्रियाकलापों को क्रियान्वित और घटनाओं का सामान्य स्वीकार्य लेखांकन सिद्धांत के अनुरूप प्रलेखों को उपयोगकर्ताओं की आवश्यकता अनुसार तैयार करता है। जैसे कि हमने अभी-अभी बात की कि उपयोगकर्ताओं की आवश्यकता के अनुसार ही कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग की जाती है। प्रत्येक लेखांकन प्रणाली, चाहे कंप्यूटरीकृत हो या मानवीय हो, उसके दो पक्ष होते हैं। प्रथम, ये सिद्धांतों के समुच्चय को सुस्पष्ट रूप से परिभाषित करते हैं। मतलब जितने भी अकाउंटिंग प्रिंसिपल हैं उनके साथ यह पूर्णतः इंसाफ करते हैं, मतलब किसी भी प्रिंसिपल का उल्लंघन नहीं होगा, जिन्हें लेखांकन सिद्धांत कहते हैं। दूसरी तरफ ये उपयोगकर्ताओं के निश्चित कार्य ढांचे के अभिलेखों को उत्पादित व उन्हें बनाए रखते हैं, जैसा कि हमने चर्चा की। कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में आंकड़ों के भंडारण व प्रक्रिया के कार्य ढांचे को प्रचालन वातावरण कहते हैं, ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट। मतलब देखिए, जब आप लेखांकन मतलब अकाउंटिंग कंप्यूटर के मदद से करते हैं, आपने उसमें जो भी एंट्री करी होगी वह उसके अंदर स्टोर हो जाती है, जिसे हमने भंडारण कहा, मतलब स्टोरेज। इससे हर कंप्यूटर के पास एक डेटा तैयार हो जाता है, जिसको आप डेटाबेस कहेंगे। इसमें हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर दोनों सम्मिलित होते हैं, जिसकी चर्चा आपने अध्याय 12 में करी, जिसमें लेखांकन प्रणाली प्रचालित होती है। प्रयोग की गई लेखांकन प्रणाली प्रचालन वातावरण को निर्धारित करती है। हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर परस्पर रूप से एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की जानकारी आप पहले ले चुके हैं। मतलब जैसे एक हार्ड डिस्क जिसमें सारा डेटा सेव हो जाता है और सॉफ्टवेयर उस डेटा को उसके उपयोगकर्ता को उपयोग करने में उसकी आवश्यकता के अनुसार मदद करेगा। यह दोनों मिले तो ही उस डेटा को उपयोगकर्ता इस्तेमाल कर सकता है।
सॉफ्टवेयर के प्रकार को हार्डवेयर की संरचना में निर्धारित करते हैं। इसके अतिरिक्त हार्डवेयर का चुनाव विभिन्न घटकों पर निर्भर करता है, जैसे कि उपयोगकर्ताओं की संख्या, गोपनीयता का स्तर और संगठन के विभिन्न क्रियाओं के विभाग की प्रकृति। मतलब हार्डवेयर इस चीज पे निर्भर करता है कि आपके पास कारीगर कितने हैं, आपके बिजनेस का, आपके व्यापार का स्केल कितना ज़्यादा है। जितना बड़ा व्यापार उतना ज़्यादा अच्छा हार्डवेयर आपको इस्तेमाल करना होगा। आप गोपनीयता ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहते हैं तो उसी के हिसाब से आपके सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किए जाएंगे। आपने कई बार बड़ी-बड़ी कंपनियों की बड़ी-बड़ी मशीनों को देखा होगा। जितना बड़ा व्यापार होता है उतना ही इन हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की कीमतों में भी बढ़ोतरी होती है और इनके साइज में भी। उदाहरण के रूप में मान लीजिए एक क्लब है जहां क्रियाकलापों की संख्या और उनकी भिन्नता तुलनात्मक रूप में छोटी होती है। एक क्लब जिसके पास शायद पैसों का आना जाना कुछ चार पांच कारणों से ही हो सकता है। व्यक्तिगत कंप्यूटर मानक सॉफ्टवेयर के साथ पर्याप्त होता है। मतलब एक इंसान एक कंप्यूटर पे ज़्यादातर चीज़ें मैनेज कर सकता है। किसी बड़े व्यापारिक संगठन जिसके कार्यालय व फैक्ट्रियां भौगोलिक रूप में फैली हों तो वहां पर विशाल डाटों के दस्तावेज, पेचीदे विवरणों को संभालने के लिए एक शक्तिशाली नेटवर्क व कंप्यूटर की आवश्यकता होती है। ऐसी संस्थाएं जिनके ऑफिस एक नहीं कई स्टेट में हैं, जिसमें बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, तो इन जगहों पे ऑपरेटिंग सिस्टम, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर बहुत बड़ी कैपेसिटी के लगाए जाते हैं। ऐसी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बहुउपयोगी सक्रिय प्रणाली की आवश्यकता होती है, जैसे कि यूनिक्स, लिनक्स आदि। इन ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम आपने सुने होंगे। आधुनिक कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली डाटाबेस की प्रणाली पर आधारित है, जैसे कि मैंने डाटाबेस का नाम पहले भी लिया। डाटाबेस को डाटाबेस प्रबंधन प्रणाली द्वारा लागू किया जाता है, जो कंप्यूटर प्रोग्राम मतलब सॉफ्टवेयर का वह समूह है जो डाटा को प्रभावी रूप से व्यवस्थित एवं संगठित करता है। मतलब आप चाहे जितनी मर्जी एंट्री जितने मर्जी वर्षों के लिए कंप्यूटर में डाल दीजिए, वह सब कंप्यूटर में सेव रहती हैं और वह कभी भी कभी भी उसमें से निकाली या वापस डाली जा सकती हैं। और जब भी कोई एंट्री आप करते हैं तो वह अपने डाटा में से, मतलब स्टोरेज में से आसानी से नई एंट्री को रिलेट कर सकता है। रिलेट मतलब उसको उससे तुलना कर सकता है और यह पता लगा सकता है कि किसकी सही जगह कहाँ है तथा एकत्रित डाटों को प्राप्त करने में सहायता करता है। लेखांकन डाटाबेस इंटरफेस क्रिया की सहायता से लेखांकन अनुप्रयोग, प्रतिवेदन और विवरणों की पद्धति के प्रयोग हेतु उसे सुसंगठित करता है। प्रत्येक लेखांकन प्रणाली के दो मूलभूत आवश्यकताएं हैं। देखते हैं ये दो मूलभूत आवश्यकताएं क्या हैं। लेखांकन कार्य ढांचा और प्रचालन प्रक्रिया। देखिए, मैंने बताया कि ये लेखांकन प्रणाली, कंप्यूटर द्वारा कृत लेखांकन प्रणाली पूर्णतः डाटाबेस के ऊपर टिकी हुई है। आप हर चीज का फॉर्मेट पहले से ही कंप्यूटर में बना के रखते हैं, एंट्री करते जाते हैं और डेटा बढ़ता जाता है। इसी का नाम डाटाबेस है। किसी भी डाटाबेस के अनुप्रयोग को प्रयोग करने वाले कंप्यूटरों के चार मूलभूत आवश्यकताएं हैं। पहली, फ्रंट एंड इंटरफेस, दूसरी बैक एंड डेटाबेस, तीसरी डेटा प्रक्रम और प्रतिवेदन प्रणाली। चलिए इन चारों मूलभूत आवश्यकताओं को पढ़ते हैं। यह उपयोगकर्ता और सॉफ्टवेयर के बीच वार्तालाप का संबंध अथवा पारस्परिक संबंध को जोड़ता है। फ्रंट एंड इंटरफेस मतलब उपयोगकर्ता और सॉफ्टवेयर के बीच का लिंक, इसे कहते हैं फ्रंट एंड इंटरफेस। मतलब आप कंप्यूटर के सामने बैठ के जो एंट्री डाल रहे हैं उसे सॉफ्टवेयर हार्डवेयर तक पहुंचा रहा है, इसे कहा जाता है फ्रंट एंड इंटरफेस। अब है बैक एंड डेटाबेस।
यह डाटा भंडारण की वह प्रणाली है जो उपयोगकर्ताओं से छिपा कर रखी जाती है और केवल अधिकृत उपयोगकर्ताओं को आवश्यकता अनुसार सूचनाओं तक प्रवेश पा सकते हैं। मतलब डेटाबेस बैकएंड। आप सभी चीज कंप्यूटर से एक साथ नहीं ले सकते। डेटाबेस का मतलब है छुपा हुआ डेटा, ठीक है। अब आपका उपयोगकर्ता जिस चीज के लिए कमांड देगा, कंप्यूटर आपको सिर्फ और सिर्फ उसी चीज को प्रदान करेगा। इसे कहते हैं बैकएंड डेटाबेस। अब है डाटा प्रकम, मतलब यह उन क्रियाओं की श्रृंखला है जो डेटा को निर्णय के लिए प्रयोग में आने वाली सूचनाओं में बदलती है। बहुत सरल भाषा है कि डेटा को निर्णय के लिए प्रयोग में आने वाली सूचनाओं में बदलती है। जैसे आपने अकाउंटिंग कर ली, उसके बाद आपको उसको सूचना के रूप में पहुंचाया जाता है, ग्राफ के रूप में, किसी अन्य कैश फ्लो के रूप में, या बैलेंस शीट के रूप में, या पाई चार्ट के रूप में। यह सूचना प्रदान करने की प्रणाली है। अब आखिरी है प्रतिवेदन प्रणाली, मतलब यह उन वस्तुओं का समुच्चय है जिनसे प्रतिवेदन बनता है। प्रतिवेदन बनाना प्रतिवेदन प्रणाली है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। जैसे मानवीय व कंप्यूटरीकृत लेखांकन के मध्य तुलना। जैसे कि अध्याय की शुरुआत में ही मैंने आपको बताया कि इस अध्याय में हम देखेंगे मानवीय और कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली के अंतर को। तो अब हम इन दोनों विधियों में तुलना करने जा रहे हैं। सबसे पहले पहचान करना। आप अपने लेखाशास्त्र की पढ़ाई का पहला अध्याय याद कीजिए, जिसमें हमने अकाउंटिंग के प्रोसेस को पढ़ा, जिसमें सबसे पहला सबसे पहला पद यह था कि आप पहचान करें कि कौन सी एंट्री अकाउंटिंग में लिखी जाएगी और कौन सी नहीं। वो ट्रांजैक्शन जो पैसों में या मुद्रा में नापी जा सकती है, उन्हीं को अकाउंटिंग में लिखा जाता है। तो यहाँ तुलना की जाएगी इसी स्टेप पे। पहचान करना। लेखांकन सिद्धांतों पर आधारित लेन देनों की पहचान करना मानवीय एवं कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में एक समान है। मतलब दोनों में ही सिर्फ वही ट्रांजैक्शन लिखी जाएगी जो मुद्रा में नापी जा सकती है।
जो भी कंप्यूटर पे अकाउंटिंग करेगा, वो इस बात का खास ध्यान रखता है कि जिसका संबंध मुद्रा से है, उसी की एंट्री कंप्यूटर पकड़ता है। और मानवीय आधार पर भी ऐसा ही होता है। मानवीय लेखांकन प्रणाली में वित्तीय सौदों का अभिलेखन प्रारंभिक पुस्तकों के द्वारा होता है, मतलब प्राइमरी बुक्स जैसे कि जर्नल या लेजर। जब आप मानवीय रूप में इस चीज को कर रहे थे तो सबसे पहले आप चीजों को जर्नल या उससे संबंधित खातों मतलब लेजर में लिखते थे, जिसको हमने बोला प्राइमरी बुक। जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में इन सौदों से संबंधित डेटा का भंडारण सुगठित लेखांकन डेटाबेस में किया जाता है। मतलब इसके अंदर एक जगह एक जैसी सारी एंट्री सीधा पहुंचा दी जाती है, ना कि हमारी तरह जिसमें पहले जर्नल, फिर लेजर, फिर ट्रायल बैलेंस, फिर पीएनएल और बैलेंस शीट। इसमें डेटा पहले से ही बने हुए होते हैं, चीजें सीधा अपने यथास्थान पहुंचाई जाती हैं। फिर है वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन। मतलब जैसे हम जर्नल के बाद लेजर बनाते थे तो मानवीय विधि के अनुसार हम पहले रिकॉर्डिंग करते हैं, फिर क्लासिफिकेशन करते हैं। देखते हैं कंप्यूटरीकृत मतलब कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग में ऐसा कब और कैसे होता है। मानवीय लेखांकन प्रणाली में सौदों को प्रारंभिक पुस्तकों में अभिलेखित करने के पश्चात बहियों में वर्गीकृत किया जाता था, जैसे कि हमने अभी-अभी चर्चा की। इसके फलस्वरूप लेन देन डाटा की प्रतिलिपि तैयार हो जाती थी। अब देखिए कंप्यूटर में कैसा होता है। जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में वर्गीकृत सौदों को प्रतिलिपि में तैयार नहीं किया जाता। बहियां तैयार करने के लिए भंडारित सौदों के डेटा के प्रलेख वर्गीकृत प्रदर्शित किए जाते हैं। एक समान लेन देन संबंधी डेटा को विभिन्न प्रलेखों में प्रदर्शित कर दिया जाता है, जैसा कि हमने अभी-अभी बात की। अब है संक्षिप्तीकरण, मतलब उसको दिखाया कैसे जाता है। मानवीय लेखांकन प्रणाली में लेन देनों को संक्षिप्त रूप से तलपट में दर्शाया जाता है, मतलब ट्रायल बैलेंस में दिखाया जाता है।
परिणाम स्वरूप तलपट का निर्माण बहियों तैयार करने के बाद होता है, जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में प्रारंभिक तौर पर डेटा इकट्ठा कर लिया जाता है। लेन देन के डेटा को विशेष रूप देकर उन्हें विभिन्न खातों में शेष सूची तैयार कर ली जाती है, जिससे अतः तलपट प्रलेखों में दर्शाया जाता है। जैसे कि मैं पहले ही बता चुका कि इसमें सीधा डेटा में चीज़ें चली जाती हैं और अपने आप तलपट जैसी चीज़ें तैयार करवा दी जाती हैं। तलपट के निर्माण हेतु बहियों को तैयार करना कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली के अंतर्गत आवश्यक स्थिति नहीं है। इसमें चीज़ें सीधा डेटा में पहुँच जाती हैं और अपने आप तलपट जैसी चीज़ें तैयार हो जाती हैं। अब अगला स्टेप है समायोजन प्रविष्टि, मतलब मानवीय लेखांकन प्रणाली में यह प्रविष्टियाँ आगम लागत मिलान के सिद्धांत पर अभिलेखित की जाती हैं, मतलब पैसों का आना और जाना। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि इन प्रविष्टियों का अभिलेखन एक लेखांकन अवधि के लिए किए गए व्यय की उस समयावधि के दौरान प्राप्त आगम के मिलान के रूप में किया जाता है। मतलब मानवीय प्रणाली में आप एक वर्ष के खर्चों और लाभों को एक साथ लिख के लेखांकन करते हैं। अब जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन में आगम व्यय मिलान सिद्धांत की पूर्ति के लिए रोजनामचा प्रमाणक तैयार किया जाता है और सिद्धांत अशुद्धि को छोड़कर जिसमें गलत प्रमाणक द्वारा अभिलेखन किया गया हो, जैसे कि प्राप्ति सौदे की प्रविष्टि भुगतान प्रमाणक से कर दी गई हो, अन्य त्रुटियों को और सुधार के लिए किसी प्रकार का समायोजित प्रविष्टि नहीं दी जाती, मतलब रेक्टिफिकेशन कंप्यूटरीकृत प्रणाली में नहीं की जाती। यह है अगला स्टेप जिसका नाम हमने रखा समायोजन प्रविष्टि। फिर आखिरी में वित्तीय विवरण, मतलब फाइनेंशियल। आप अब फाइनल अकाउंट की बात करते हैं। मानवीय लेखांकन प्रणाली में वित्तीय विवरण का उद्देश्य तलपट की उपलब्धता को देखना होता है। मतलब ट्रायल बैलेंस के बनने के बाद यह देखा जाता है कि आप ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट या बैलेंस शीट बनाने वाले हैं, जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन प्रणाली में इसकी कोई आवश्यकता नहीं होती। वित्तीय विवरणों का निर्माण तलपट के आधार पर नहीं होता, क्योंकि ऐसे विवरण सीधा प्रकम प्रक्रिया द्वारा भंडारित सौदों के डेटा द्वारा किया जाता है। मतलब जो भी आपने एंट्री करी है वह सीधा आपके पास फाइनल अकाउंट बना देंगी।
और आखिरी है पुस्तकों का बंद करना, मतलब वित्तीय विवरणों को तैयार करने के उपरांत लेखापाल नई लेखा अवधि के लिए तैयारी शुरू कर देता है। जब मानवीय प्रणाली की बात हो रही है तो एक वर्ष के खत्म होने के बाद अगले वर्ष की पुस्तकें शुरू कर दी जाती हैं, पुरानी पुस्तकों को बंद करके। जबकि कंप्यूटरीकृत लेखांकन में साल के अंत में प्रकम द्वारा खातों के आरंभिक शेषों को डेटाबेस में प्रविष्टि और भंडारित किया जाता है। संकल्पना के रूप में यह देखा जाता है कि लेखांकन प्रक्रिया एक ही तरह की होती है, चाहे जिस भी तकनीक से इसको किया जाए। तो ये जो तुलना आपने देखी, इसमें आपने बस यह पाया कि मानवीय प्रणाली में स्टेप्स ज़्यादा हैं और कंप्यूटर जिसमें स्टोरेज का एक फायदा है उसके कारण यह स्टेप्स कम है, परंतु लेखांकन प्रणाली बिल्कुल सिद्धांतों को मानते हुए की जा रही है, उपयोगकर्ताओं की आवश्यकताओं के अनुसार ही वह सूचनाएँ प्रदान कर रही है। तो आपने देखा कि प्रणाली भले ही मानवीय हो या कंप्यूटरीकृत, लेखांकन बिल्कुल सेम है। तो इस अध्याय के लिए इतना ही हम करेंगे और आप सभी से निवेदन है कि इसके संबंधित आपकी पाठ्य पुस्तक में कुछ प्रश्न हैं जिनका आप अभ्यास करेंगे, जो कि इस प्रकार हैं, जैसे ये लघु उत्तरीय प्रश्न या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। यह सब प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं, आप सभी को इसका अभ्यास करना है। धन्यवाद।